Dogs के Airdrop से हमारी कम्युनिटी ने 100 डॉलर से 500 डॉलर तक का Airdrop अर्न किया था। अब बहुत लोगों ने जो है Dogs airdrop के ऊपर प्रॉफिट बुक कर लिया, यानी कि कॉइन्स को सेल कर दिए, जो वेट कर रहे हैं री एंट्री का कि कहां पे एंट्री लेना सही रहेगा अच्छे प्रॉफिट के लिए। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अभी तक डॉग कॉइन को होल्ड कर रहे हैं और वेट कर रहे हैं टारगेट का कि कितना हमें प्रॉफिट आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है, क्या ये ऊपर बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। हमने Telegram के ऊपर भी पोल किया था इसके बारे में, क्या आपको डेडिकेटेड वीडियो चाहिए Dogs के प्राइस प्रिडिक्शन के ऊपर, तो बहुत लोगों का यस आया। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सब चीजें कवर करने वाला हूं कि शॉर्ट टर्म के अंदर Dogs का प्राइस टारगेट क्या रहेगा, लॉन्ग टर्म में प्राइस टारगेट क्या रहेगा, क्या ये एक रुपए दस रुपए जा सकता है और अगर जा सकता है तो कितना टाइम लगेगा वो प्राइस रीच करने के लिए। और इस वीडियो के अंदर आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि कहां पे आपको एंट्री लेनी चाहिए, शॉर्ट टर्म में कितना टारगेट रखना चाहिए। तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहे। Dogs कॉइन की लिस्टिंग की बात करें तो 26 अगस्त को डॉग कॉइन लिस्ट हुआ था zero point double zero one two dollar के प्राइस पे और उसके बाद 30-40% का पंप देखने को मिला। और जब पीक प्राइस चल रहा था zero point double zero one six dollar इसका पीक प्राइस गया था, तभी मैंने अपने Telegram के ऊपर मेंशन किया था कि आप यहां पे कॉइन्स को सेल कर सकते हो। और उसके बाद कॉन्टिन्यूसली मैंने इतनी बार आपको अपडेट दिया लाइव वीडियोस के अंदर, लाइव Telegram के ऊपर कि आप यहां पे डॉग कॉइन को सेल कर दो। मेरा टारगेट जो है वो zero point double zero one dollar के नीचे रहने वाला है और कुछ ही दिनों के अंदर यहाँ पे डॉग कॉइन का प्राइस आज के दिन की अगर मैं बात करूं तो zero point double zero one dollar के नीचे चल रहा है। लास्ट के दो लाइव सेशन में भी हमने इसके बारे में बात की थी कि डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है जो कि एक बेरिश पैटर्न होता है और दोनों वीकली लाइव के अंदर वो ट्रायंगल ब्रेकडाउन हो गया और वहां पे प्राइस जो है टोटल 50 से 60% तक का अभी तक गिर चुका है। जिन लोगों ने मेरे कहने पे zero point double zero one six पे सेल कर दिया था या उसके आसपास सेल कर दिया था, तो आप अभी रीबाय करने का मौका मिल चुका है जहां पे आपकी क्वांटिटी इंक्रीज हो जाएगी कॉइन की। पर अभी जो है प्राइस zero point triple zero nine five चल रहा है, क्या यहां से और नीचे जा सकता है? तो मुझे लगता है यहां से 10 से 20% का और हमें डंप देखने को मिल सकता है, यानी कि डॉग कॉइन का प्राइस शॉर्ट टर्म में zero point triple zero eight five या ट्रिपल जीरो एट तक हमें देखने को मिल सकता है। मैं डॉलर के अंदर बात कर रहा हूं और उसके बाद हमें प्राइस पंप देखने को मिलेगा। क्यों ऐसा मुझे लग रहा है? क्योंकि अगर हम नोट कॉइन से कंपेयर करें तो जब नोट कॉइन लिस्ट हुआ था zero point double zero eight के ऊपर लिस्ट हुआ था और उसका प्राइस ड्रॉप होकर zero point double zero four five तक गया था, यानी कि ऑलमोस्ट 80% क्रैश हुआ था। सेम डॉग कॉइन के अंदर हमें 80-90% क्रैश ऑलरेडी देखने को मिल चुका है टॉप से। और उसके बाद जो है नोट कॉइन बहुत तेजी से पंप हुआ था और 5 से 6x तक प्राइस चला गया था। तो क्या डॉग कॉइन के अंदर भी हमें इतना प्राइस पंप देखने को मिल सकता है? तो उसके लिए बात करते हैं शॉर्ट टर्म एनालिसिस की। यहां पे हमें एक फॉलिंग वेज चैनल देखने को मिल रहा है जो कि एक बुलिश पैटर्न होता है और इसको अगर ब्रेकआउट कर देता है, जो कि मुझे लगता है कर देगा आने वाले दिनों में, अभी 10 से 15% और ड्रॉप हो सकता है, बट उसके बाद हमें डॉग कॉइन के अंदर शॉर्ट टर्म के अंदर 50 से 60% तक का पंप देखने को मिल सकता है। यानी कि मेरा शॉर्ट टर्म का टारगेट रहेगा 0.0013 तक हमें डॉग कॉइन का प्राइस जाता हुआ दिख सकता है। और अगर हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो बहुत लोगों का कहना है कि लॉन्ग टर्म के अंदर डॉग कॉइन का प्राइस एक डॉलर तक चला जाएगा। तो एक डॉलर मुझे नहीं लगता जाना पॉसिबल है, क्योंकि एक डॉलर जाने के लिए अभी इसकी मार्केट कैप 500 मिलियन डॉलर की है और एक डॉलर जाने के लिए यहां से 1000 गुना के आसपास जो है डॉग कॉइन को होना पड़ेगा, यानी कि इसकी मार्केट कैप 50 बिलियन डॉलर से भी ऊपर होनी चाहिए, जो कि अभी के टाइम में पॉसिबल नहीं है। तो इतनी बड़ी हाई एक्सपेक्टेशन मत रखो। जो भी लोग आपको ये बोल रहे हैं एक डॉलर चला जाएगा, वो आपको बेवकूफ बना रहे हैं। उनको खुद को मार्केट के बारे में नहीं पता है और वो समझ नहीं सकते हैं कि मार्केट की जो सप्लाई है वो बहुत ज्यादा डिपेंड करती है। बट अगर मैं बात करूं यहाँ पे एक रुपए की, तो डेफिनेटली एक रुपए प्राइस जा सकता है। अभी रुपए के अंदर जो है डॉग कॉइन का प्राइस 0.08 रुपए चल रहा है, यानी कि एक रुपए जाने के लिए यहां से 10 से 12 गुना अगर पंप होता है तो हमें डॉग कॉइन का प्राइस एक रुपए देखने को मिलेगा। कितने टाइम में एक रुपए डॉग कॉइन का प्राइस जा सकता है, वो मुझे लगता है नेक्स्ट वन ईयर के अंदर हमें डॉग कॉइन का प्राइस एक रुपए देखने को मिल सकता है। क्यों? क्योंकि अभी मार्केट कैप जो है वो 500 मिलियन डॉलर की है और अगर मैं कंपेयर करूं इसको दूसरे मीम कॉइन से, जैसे कि शिबा इनु, डोज, तो शिबा इनु की मार्केट कैप 8-9 बिलियन डॉलर के आसपास चल रही है। डोज कॉइन की मार्केट कैप 12 बिलियन डॉलर की चल रही है। तो इसकी मार्केट कैप भी इजिली हमें 5 बिलियन डॉलर तक देखने को मिल सकती है आने वाले एक साल के अंदर, यानी कि यहां से 10 गुना तक प्राइस जो है पंप हो सकता है। बट आप शॉर्ट टर्म के अंदर इतनी बड़ी हाई एक्सपेक्टेशन मत रखना कि दो दिन दस दिन के अंदर ही इसका प्राइस 10x हो जाएगा, क्योंकि इसकी मार्केट कैप ऑलरेडी काफी ज्यादा है। मैंने खुद ने Dogs की शॉर्ट पोजीशन ली थी 0.0013 के ऊपर और वहां से ऑलरेडी हाफ पोजीशन मैंने क्लोज कर दिया है दस हजार डॉलर प्रॉफिट पे, और दस हजार डॉलर प्रॉफिट मेरा अभी भी चल रहा है, जो कि मैं थोड़ा सा अगर और यहां से क्रैश होता है 10 से 15-20% का, यानी कि मेरा टारगेट रहेगा 0.00085 का, वहां पे मैं अपनी पोजीशन क्लोज कर दूंगा और उसके बाद मैं एंट्री का देखूंगा कहां पे मेरे को एंट्री लेनी चाहिए ताकि मेरे को आने वाले टाइम में प्रॉफिट हो जाए। और ये सभी अपडेट्स जो है हम अपने अपने Telegram के साथ शेयर किए थे। Telegram के ऊपर मैंने आपको बताया था कितना प्राइस डंप हो सकता है और एग्जैक्टली मार्केट वैसे ही मूव करी है, बट आपको अभी केयरफुल रहना, थोड़ा सा मार्केट स्टेबल नहीं है। बट अगर आप इसको छह महीना एक साल होल्ड कर सकते हो तो आप इसमें से five x ten x profit expect कर सकते हो, उससे ज्यादा भी जा सकता है। बट क्या उनको करना पड़ेगा, इनको बर्निंग मैकेनिज्म लाना पड़ेगा, यानी कि सप्लाई इनके कॉइन्स की बहुत ज्यादा है। अगर इस सप्लाई को बर्न करते हैं हैवी तरीके से या कुछ बड़ी पार्टनरशिप पेमेंट गेटवे अनाउंस कर देते हैं, तब इसका प्राइस हमें लॉन्ग टर्म में और ज्यादा अच्छा जाता हुआ दिख सकता है। अगर हम इसकी कंपेयर करें नोट कॉइन से, तो नोट कॉइन की सप्लाई जो है वो सिर्फ 100 बिलियन डॉलर की है और डॉग कॉइन की सप्लाई जो है 550 बिलियन डॉलर की है। तो जो लोग आपस में कंपेयर कर रहे हैं कि दोनों का प्राइस सेम रहना चाहिए, तो वो चीज गलत है, क्योंकि डॉग कॉइन की सप्लाई नोट कॉइन से पांच गुना ज्यादा है, तो उसका प्राइस भी उसी तरह से मूव करेगा। बाकी शॉर्ट टर्म के अंदर एक और बुलिश सिनेरियो ये भी बनता है कि जो Airdrop के अंदर लोगों को कॉइन्स मिले थे, ऑन चेन के अंदर लोगों के कॉइन अभी भी स्टक थे, यानी कि सब लोगों ने सेल नहीं किए थे, बट सिर्फ एक दिन और बाकी रह गया है। जब एक दिन के अंदर सभी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी, लोगों के पास Airdrop आ जाएगा, लोग अपने Airdrop को सेल कर देंगे, उसके बाद जो है वहां पे सेलिंग प्रेशर हमें और कम जाता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे थोड़ा और बुलिश सिनेरियो हमें देखने को मिल सकता है। तो आप अपनी एंट्री लेने के लिए तैयार हो जाइए। जहां पे एंट्री लेनी है एग्जैक्ट पॉइंट पे मैं आपको Telegram के ऊपर अपडेट कर दूंगा, Telegram जरूर ज्वाइन करके रखें, वहां पे आपको सभी अपडेट्स मिल जाएगी। बाकी कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन करें आपको क्या लगता है डॉग कॉइन आपने होल्ड किए हुए हैं, सेल कर दिए हैं, और आपका क्या प्राइस टारगेट आने वाले एक साल के अंदर 2024-25 के अंदर जो है डॉग कॉइन कितना जा सकता है। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर दें ताकि उन्हें भी एक्यूरेट जो है मार्केट के बारे में पता लगे। ऐसा मत सोचो एक डॉलर दो डॉलर चला जाएगा, अगर आप ये सोचोगे तो आप कभी भी प्रॉफिट नहीं कमा पाओगे क्योंकि उतना जाना पॉसिबल नहीं है। तो ये एकदम रियल प्राइस प्रिडिक्शन मैंने आपको डॉग कॉइन की बता दी है, शॉर्ट टर्म के अंदर लॉन्ग टर्म के अंदर दोनों। आपकी कोई भी क्वायरीज हो तो अभी भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। Telegram को जरूर ज्वाइन करके रखें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।